The live TV, sach sabse age.
नमस्कार, मैं हूं रंजीत झा और आप देख रहे हैं the live TV. किसानों से नफरत करने वाली मोदी सरकार अब किसानों को अपंग बनाने की कोशिश में लगी हुई है। उनके प्रदर्शन को रोकने के लिए सड़कों पर LRAD डिवाइस लगाए जा रहे हैं। जानते हैं यह डिवाइस कितना खतरनाक है? यह डिवाइस हमेशा के लिए किसानों को गूंगा बहरा तक बना सकती है। खतरनाक डिवाइस है। आप अपने स्क्रीन पर यह डिवाइस देख लीजिए, लगा दिए गए LRAD डिवाइस इसे बोलते हैं। एनडीटीवी ने एक रिपोर्ट भी की है और जब हमने इस डिवाइस को समझने के लिए और भी रिपोर्ट ढूंढे तो हमें नवभारत टाइम्स पर भी इससे जुड़ी खबर मिली। हैरान कर देने वाला मामला है। यह सरकार किसानों से किस कदर चिढ़ती है। अभी हाईकोर्ट ने भी मोदी सरकार को और खट्टर सरकार को झटका दिया है किसानों के मामले में। इसके बावजूद किसानों को रोकने के लिए, किसानों से अपनी नफरत दिखाने के लिए इस सरकार ने तमाम हदें पार कर दी हैं। जरा देखिए अपने स्क्रीन पर राहुल तहिलानी ने एनडीटीवी के एक खबर को शेयर किया है। इसमें ग्राउंड रिपोर्टिंग हो रही है कि बॉर्डर को किले में तब्दील कर दिया गया है, कंटेनर में मिट्टी भर दिए गए हैं और भी बताया जा रहा है कि बड़े बड़े कंटेनर लगाए गए हैं और इस कदर उसे भारी किया गया है कि उसे किसान धक्के देकर भी हिला ना सके। और उससे भी बड़ी बात, भयंकर और डरावनी बात कि उसी बॉर्डर पर, उसी सड़क पर, टावर में, पोल में LRAD डिवाइस बांधे गए हैं। राहुल तहिलानी ने इस वीडियो को शेयर करते हुए लिखा भी है, शॉकिंग, एनडीटीवी की इस रिपोर्ट के अनुसार सरकार ने ऐसी LRAD मशीनें खड़ी करी हैं जिसकी आवाज से इंसान की सुनने की शक्ति जा सकती है। बहुत ही गंभीर और खतरनाक खबर। किसानों से ऐसी नफरत, जब मर्जी हो किसानों पर गाड़ी चढ़वा दो, जब मर्जी हो किसानों की बलि ले लो। सात सात सौ किसान जब पिछली बार के आंदोलन में शहीद हो गए थे, उस वक्त भी सरकारों के कानों पर जूं तक नहीं रेंग रहे थे, लेकिन किसान अपनी कुर्बानी जाहिर होने नहीं देना चाहते थे। डटे रहे तो मोदी सरकार को झुकना झुकना पड़ा और उन्होंने कहा कि शायद हमारी तपस्या में कोई कमी रह गई होगी। और यह बेहद ही शर्म की बात है कि एक प्रधानमंत्री उस वक्त किसानों को झूठा दिलासा देकर चला तो गया, लेकिन फिर से किसान प्रदर्शन करने आए तो उन्हें बॉर्डर पर ही रोक दिया। दिल्ली में धारा 144 लगा दिए गए 12 मार्च तक, और खुद बीजेपी अपने राष्ट्रीय अधिवेशन को दिल्ली में बड़े मजे से आयोजित कर रखी थी।
तब धारा 144 काम नहीं आया और किसानों के लिए बॉर्डर पर ही उन्हें रोककर उन्हें परेशान करने की कोशिश लगातार जारी है। आपको बता दें कि इस मामले में हम डिटेल में आपको बताएं, लेकिन उससे पहले यह भी समझ लीजिए कि मोदी सरकार और खट्टर सरकार हरियाणा हाईकोर्ट का रुख करके किसानों को रोकने के लिए एक याचिका लगाई थी कि किसानों को दिल्ली ना आने दिया जाए। हमने यह खबर देखी है लॉ टुडे पर, और उसमें साफ तौर पर हरियाणा हाईकोर्ट ने कहा कि आपके इस हियरिंग को हम अर्जेंट केस नहीं मान सकते। किसानों में जो प्रदर्शन है उसको लेकर आप कहेंगे रोक दें, यह कोई अर्जेंसी की बात नहीं है, क्योंकि प्रदर्शन तो अधिकार होता है। लिखा हुआ है ना, breaking Punjab and Haryana high court refuses to grant urgent hearing on a fresh application by centre and Haryana government seeking to stop the farmers from marching towards Delhi. यहाँ लिखा हुआ है पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट ने उस अर्जेंट हियरिंग की मांग को ठुकरा दिया है और कहा है कि सेंटर और हरियाणा ने जो हमारे पास याचिका भेजी है हम उसे अर्जेंटली सुनने के इच्छुक नहीं है, क्योंकि किसानों को रोकने की बात यहां हो रही थी। खैर, बात हो रही है कि किसानों को गूंगा बहरा बनाने के यह साजिश जो है कैसे बीजेपी सरकार कर रही है, कैसे बॉर्डर पर किसानों के साथ जुल्म अत्याचार होगा, खबर उससे जुड़ी हुई है, तो यह अभी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जरा देखिए अपने स्क्रीन पर नव भारत टाइम्स ने लिखा है, Farmer Protest, सिंघु बॉर्डर पर लगाई गई LRAD डिवाइस आदमी को बना सकती है बहरा। बेहद ही चिंताजनक खबर। रिपोर्ट में देखते हैं क्या है यह डिवाइस, कैसे किसानों को परेशान किया जाएगा। यह डिवाइस LRAD का फुल फॉर्म क्या है यह भी आप इसी खबर में समझेंगे। क्या है LRAD मशीन? लॉन्ग रेंज एकॉस्टिक डिवाइस यानी LRAD को आमतौर पर साउंड तोप के रूप में जाना जाता है। यह एक विशेष लाउड स्पीकर है जो उच्च शक्ति की आवाज पैदा करता है। इसका इस्तेमाल अलग-अलग देशों में पुलिस फोर्स की ओर से भीड़ को कंट्रोल करने के लिए किया जाता है। इसको 2000 के दशक की शुरुआत में संयुक्त राज्य अमेरिका की सेना की ओर से विकसित किया गया था। अब यह खतरनाक कैसे है, यह भी इस डिवाइस के बारे में जानना जरूरी है, क्योंकि बात देश के मिट्टी से जो सोना उगाने की बात होती है, धरती का सीना चीरकर हम आपके लिए अनाज उगाने वाले इस किसान के साथ ऐसे जुल्म किए जाएंगे और ऐसी डिवाइसें लगाई जाएंगी जो बेहद चिंताजनक है।
तो जानिए जरा कि डिवाइस कितना वजन का है, कितना खतरनाक है। नव भारत टाइम्स का कहना है, लॉन्ग रेंज एकॉस्टिक डिवाइस से इतनी तेज आवाज होती है कि कोई उसे बर्दाश्त नहीं कर सकता है। इसका वजन 6.8 से 150 किलोग्राम के बीच है। इस डिवाइस से एक सौ बावन डेसिबल तक की आवाज पैदा की जा सकती है और यह इतना डेंजरस होगा तो आप सोचिए कि किसानों की हालत क्या होगी। अगर किसान प्रदर्शन करने आए, उन्होंने जो दिल्ली जाने की जिद ठान रखी है, अगर यही किसान इनके लिए मुसीबत बनेंगे तो फिर कैसे ये लोग इस LRAD डिवाइस के जरिए उनके तमाम शक्तियों को छीन लेंगे, सुनने की शक्ति खत्म हो जाएगी, वो गूंगे हो सकते हैं। अब ऐसे हालात में किसान क्या करेंगे? किसान तो फिर भी नहीं डरते थे। अब जरा यह सोचिए कि यह जो डिवाइस है कहाँ कहाँ लगाए गए हैं। बताया जा रहा है कि दिल्ली पुलिस सिंघु बॉर्डर पर ऐसी ही एक मशीन लेकर आई है। इसे पुलिस वाहन के ऊपर लगाया गया है। इसके जरिए दिल्ली की सीमा में जबरन घुसने वालों को रोका जाएगा। इससे इतनी तेज आवाज निकलेगी कि प्रदर्शनकारियों को पीछे हटना पड़ जाएगा। देश के किसानों को रोकने के लिए इतने खतरनाक खतरनाक मंसूबे यह सरकार पाल रही है कि कैसे दिल्ली ना आने दिया जाए। क्या दिल्ली वो किला है जहां पर किसान घुस गए तो दिल्ली की सत्ता हिल जाएगी, मोदी शाह की कुर्सी छिन जाएगी? क्या इस बात का डर है? किसानों के नाम पर सियासत करने वाले, खास करके मोदी सरकार की तरफ से एक साल में पांच पांच भारत रत्न बांटकर किसानों को लुभाने के लिए खूब प्रयास किए, जो राजनीतिक तरीके से भारत रत्न बांटे गए, सम्मानजनक है कि आपने चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न दिए, आपने स्वामीनाथन साहब को भारत रत्न दिए, लेकिन किसानों के नेता चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न आपने दिया, लेकिन किसानों के हित में कोई बात हुई नहीं। स्वामीनाथन साहब ने एमएसपी पर बात की थी, उनकी कमेटी की रिपोर्ट को आपने लागू नहीं किए और बात किसान हित की होगी। आप यह खुश कर देंगे कि ये सब किसानों से जुड़े रहे, भारत रत्न दे दिया तो अब कोई किसान बोलेगा नहीं, लेकिन किसान तो किसान है और वो लगातार डटे हुए हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं। अब LRAD डिवाइस का प्रयोग होगा तो यह मानवाधिकार का भी उल्लंघन होगा। और यहाँ पर अभी भी आंसू गैस के गोले तो छोड़े ही जा रहे हैं, ड्रोन से आंसू गैस के गोले छोड़े जा रहे हैं, पानी की बौछारें हो रही हैं, लाठियां चलती हैं। ये तमाम प्रदर्शन जो है अभी तक कमजोर नहीं पड़ा है। किसान के हौसले कभी कमजोर नहीं पड़ते, सरकार के पड़ जाते हैं। अदालत जा रहे हैं कि हमें छूट मिल जाए और भी जोरदार कानूनी कार्रवाई कर दें, लेकिन अदालत ने भी कहा है कि हम आपकी अर्जेंट हियरिंग नहीं कर सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
The live TV, सच सबसे आगे।